हेलो दोस्तों, लास्ट वीडियो में हम NPCIL stipendiary trainee के एग्ज़ाम के 25 क्वेश्चन कर चुके थे। आज इस वीडियो में हम 25 से आगे के जो क्वेश्चन हैं उनको सोल्व करेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं आज का। The armature reaction is cross magnetizing when the generator supplies a load at a dash power factor. यानी कि क्वेश्चन में पूछ रहा है हमसे कि जो आर्मेचर रिएक्शन है जनरेटर के केस में वो क्रॉस मैग्नेटाइजिंग नेचर की किस पावर फैक्टर पे होगी, ये हमसे पूछ रहा है। तो दोस्तों जो क्रॉस मैग्नेटाइजिंग नेचर होता है ना, जनरेटर हो भले ही मोटर हो, तो वो होता है हमेशा हमारा यूनिटी पावर फैक्टर के केस में। कब होगा? जब यूनिटी पावर फैक्टर होगा हमारा। अब इसको याद कैसे करें? याद करने के लिए क्या करो, आप एक टेबल देखो। अब जैसे जैसे मैं बोल रहा हूँ उसको सुनते जाओ कि कैसे करना है। अब हम दो चीज़ों की बात कर रहे हैं साथ में, अल्टरनेटर की भी और मोटर की भी, क्योंकि क्वेश्चन अल्टरनेटर पे भी आ सकता है और मोटर पे भी आ सकता है। तो सबसे पहले यूनिटी पावर फैक्टर पे देख लेते हैं हम। तो यूनिटी पावर फैक्टर पे हम देखेंगे ना, भले ही वो मोटर हो भले ही जनरेटर हो, दोनों के केस में हमेशा हमारा क्रॉस मैग्नेटाइजिंग नेचर होगा। क्या होगा? Cross magnetising nature. अब दूसरा देखते हैं हम लैग की। पावर फैक्टर जब लैगिंग हो, जीरो पावर फैक्टर लैग हो, तब हम देखते हैं कि क्या होता है। लैग का मतलब दोस्तों क्या होता है? पीछे रहना, किसी से पीछे रह जाना, यानी कि लैग करना। अब यहाँ पे डी मैग्नेटाइजिंग लिखा हुआ है, तो यहाँ पे जो डी लिखा हुआ है ना ये शब्द, इसका मतलब भी क्या होता है? कम होना, रिड्यूस होना होता है। लैग का मतलब भी कम होना या पीछे रहना या रिड्यूस होना, ऐसे डी का मतलब भी सेम है। तो आप ऐसे याद रखो कि लैग आएगा इसका मतलब डी मैग्नेटाइजिंग होगा। तो ये आपको जनरेटर के लिए एक के लिए याद रखना है, मोटर के लिए सारा उल्टा हो जाएगा। तो हमने क्या किया, अल्टरनेटर के लिए हमको पता चल गया कि लैग लिख रखा है, इसका मतलब डीमैग्नेटाइजिंग होगा। अब मोटर में बात करना है तो डीमैग्नेटाइजिंग का उल्टा क्या होगा? मैग्नेटाइजिंग, तो मोटर में मैग्नेटाइजिंग आ जाएगा। सेम अब आते हैं जीरो पावर फैक्टर लीड पे। लीड का मतलब आगे बढ़ना और ज़्यादा होना, और मैग्नेटाइजिंग का मतलब भी यही होता है सेम ही। तो हमको क्या याद रखना है, लीड से क्या आ रहा है हमारा मैग्नेटाइजिंग, ये हो रहा है हमारा अल्टरनेटर के केस में। अब मोटर के केस में हम बात करेंगे तो इसका उल्टा कर दो, मैग्नेटाइजिंग का उल्टा क्या हो जाएगा, डीमैग्नेटाइजिंग आ जाएगा। तो ये जो तीन पॉइंट है ना स्टार्टिंग के, ये ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है, बहुत आसान है याद रखना, ठीक है। अब अगला देखते हैं पॉइंट एट लैग और पॉइंट एट लीड के बारे में। सबसे पहले लैग। अब लैग है, लैग का मतलब अभी देखा पीछे रहना, यानी कि डी लगा होगा, डीमैग्नेटाइजिंग होगा। तो इसमें क्या कहेंगे हम, पार्टली डीमैग्नेटाइजिंग और पार्टली क्रॉस मैग्नेटाइजिंग। अब इसका उल्टा किस में हो जाएगा, मोटर में। डीमैग्नेटाइजिंग था यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या हो गया आपका मैग्नेटाइजिंग हो जाएगा, और नीचे का पार्टली क्रॉस मैग्नेटाइजिंग तो सेम रहेगा।
ऐसे ही लीड का मतलब क्या था हमारा, मैग्नेटाइजिंग, तो मैग्नेटाइजिंग आ गया यहाँ पे पार्टली मैग्नेटाइजिंग, और साथ में क्या आ गया, क्रॉस मैग्नेटाइजिंग। तो मोटर में देखेंगे तो उल्टा, मैग्नेटाइजिंग यहाँ पे था तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, डीमैग्नेटाइजिंग, और प्लस पार्टली क्रॉस मैग्नेटाइजिंग, ये तो सेम रहेगा। तो आप इस तरीके से अगर इस टेबल को याद रख लोगे तो जो ये पावर फैक्टर से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आते हैं ना, वो सारे आसानी से सोल्व कर पाओगे। अभी क्वेश्चन में हमसे पूछा था कि अल्टरनेटर के केस में, जनरेटर के केस में क्रॉस मैग्नेटाइजिंग नेचर किस पावर फैक्टर पे होता है। तो अभी हमको पता चल गया कि भले मोटर हो भले अल्टरनेटर हो, यूनिटी पावर फैक्टर पे ही हमारा क्रॉस मैग्नेटाइजिंग नेचर होता है। तो आसान था ये क्वेश्चन। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। While connecting capacitors in a circuit, care should be taken about the correct polarity for which type of capacitors. अब दोस्तों जो कैपेसिटर होता है ना, उसकी जो पोलरिटी होती है उसको हमको ध्यान रखना है अगर सर्किट में हम उसको कनेक्ट कर रहे हैं तो। ये ऐसे किस तरीके के कैपेसिटर होते हैं जिनमें हमको ये ध्यान रखना पड़ता है कि प्लस को प्लस से कनेक्ट करो, माइनस को माइनस कनेक्ट करो। तो यही हमसे पूछा है, बताओ कि वो कौन सा कैपेसिटर है जिसमें आपको ऐसा करना है। तो दोस्तों जो इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर होता है ना, इसमें हमको ये ध्यान रखना पड़ता है पोलरिटी का पूरे अच्छी तरीके से कि प्लस को प्लस से ही कनेक्ट करना है, माइनस को माइनस से ही कनेक्ट करना है। बाकी जो कैपेसिटर है, सिरेमिक है, मीका है, पेपर है, इनमें कैसे भी कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इलेक्ट्रोलाइटिक कैपेसिटर में हमको पोलरिटी का अच्छी तरीके से पता होना चाहिए कि किस तरीके से पोलरिटी है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Permeability is the phenomena of dash which is dependent upon a certain property of the medium. तो सबसे पहले हमसे पूछ क्या रहा है कि जो परमिएबिलिटी है ना वो किस चीज़ का फिनोमिना है। ऑप्शन में हमको क्या दे रखा है, मैग्नेटिज्म का, इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म का, मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म दोनों का, या फिर नाइदर मैग्नेटिज्म नॉर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म। दोस्तों जो परमिएबिलिटी है ना, परमिएबिलिटी को हम रिप्रेजेंट करते हैं म्यू से, ये आपने देखा होगा। तो जो परमिएबिलिटी होता है ना, ये मैग्नेटिज्म के केस में आता है। तो ऑप्शन सी आपका यहाँ करेक्ट है, बोथ मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म, इसमें ये हमारा आता है। तो ध्यान रखना आपको मैग्नेटिज्म और इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म में हमारा परमिएबिलिटी फिनोमिना आता है। अब आपने ये सिंबल तो देखा था परमिएबिलिटी का, एक सिंबल और आपने पढ़ा होगा एप्सिलॉन, ठीक है, इसको हम क्या कहते हैं, परमिटिविटी, परमिटिविटी कहते हैं। आप ध्यान रखना ये परमिएबिलिटी है म्यू तो, और एप्सिलॉन जो है ये परमिटिविटी है। ये हमारा इलेक्ट्रिक सर्किट्स के केस में आता है। जब जहाँ हम इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की बात करते हैं ना, वहाँ पे हम एप्सिलॉन की बात करते हैं, और जहाँ हम मैग्नेटोस्टैटिक्स यानी कि मैग्नेटिक फील्ड से रिलेटेड बात कर रहे हैं तो हम करेंगे परमिएबिलिटी की बात। चलो दोस्तों ये क्वेश्चन हो गया, अगला देखते हैं।
Air core reactors are also known as, ये पूछ रहा है कि एयर कोर रिएक्टर होते हैं उनको हम और क्या कहते हैं। अब दोस्तों एयर कोर रिएक्टर होता है ना, इसमें एक वर्ड है रिएक्टर। रिएक्टर क्या होता है दोस्तों? इंडक्टर। इंडक्टर को ही रिएक्टर कहते हैं ना। तो ये क्या करता है रिएक्टर जो होता है, रिएक्टर क्या करता है, जो हमारी रिएक्टिव पावर रहती है उसको क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। क्या करता है? एब्जॉर्ब। और कैपेसिटर जो रहता है वो डिलीवर करता है, और रिएक्टर क्या करता है, एब्जॉर्ब करता है। तो दोस्तों जो पावर सिस्टम रहता है, पावर सिस्टम में हम पढ़ते हैं कि जो ट्रांसमिशन लाइंस रहती है ना, उनमें जो सब स्टेशन रहते हैं जहाँ पे हमारे कनेक्टिंग ट्रांसमिशन लाइंस ख़त्म होती हैं, मतलब स्टेप अप स्टेप डाउन करते हैं, जो सब स्टेशन रहते हैं वहाँ पे हम क्या करते हैं, रिएक्टर वगैरह लगा के रखते हैं, रिएक्टर्स लगा के रखते हैं कुछ इस तरीके से। और कैपेसिटर बैंक भी होती है वो भी लगा के रखते हैं, दोनों चीज़ें हम लगा के रखते हैं। अब होता क्या है कि कभी कभी क्या होती है, हमारे पास सरप्लस पावर हो जाती है, ज़्यादा एक्स्ट्रा पावर हो जाती है, तो अब हमको एक्स्ट्रा चाहिए भी नहीं, उसको कंज्यूम भी करना पड़ता है कभी कभी। तो उस केस में हमको क्या करना पड़ता है, रिएक्टर का यूज़ करना पड़ता है। ये क्या करता है, हमारी पावर को एब्जॉर्ब कर लेता है। दोस्तों देखो मैं एक आपको इमेज बताता हूँ। यहाँ पे देखो ये जो दिख रहे हैं राउंड टाइप के, ये क्या है, आपके रिएक्टर हैं। ये आपके सब स्टेशन में लगे हुए रहते हैं। जब कभी भी सरप्लस पावर आती है तो हम इनको ऑन कर देते हैं और ये उस पावर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इसी तरीके से कैपेसिटर बैंक लगा हुआ रहता है। जब कभी हमको पावर की रिक्वायरमेंट होती है, यानी कि पावर कम होती है हमारे पास और थोड़ी ज़्यादा चाहिए हमको, तो हम कैपेसिटर बैंक को ऑन कर देते हैं और वो रिएक्टिव पावर क्या करता है, डिलीवर कर देता है। तो इस क्वेश्चन में हमसे पूछा था कि जो एयर कोर रिएक्टर होते हैं ना, उनको और क्या कहते हैं, तो उनको कहते हैं हम अनसील्डेड टाइप रिएक्टर कहते हैं। तो ऑप्शन ए जो है ना यहाँ पे वो बिल्कुल सही है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये है dash is not a method of electrical braking. यहाँ पे पूछ रहा है कि इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग का इनमें से कौन सा मेथड नहीं है। तो वैसे तो ऑप्शन पढ़ते ही आपको आसानी से पता चल गया होगा कि जो एडी करंट टाइप जो रहता है ना, ये कोई भी मेथड नहीं है इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग का, ये तो अलग ही कॉन्सेप्ट है। लेकिन बाकी जो तीन चीज़ है ना, ये इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग की होती है। अब इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग जो है ना, ये हम ज़्यादा यूज करते हैं आजकल, धीरे धीरे एडवांसमेंट होता जा रहा है, इसी को यूज़ करने लगे। क्या है कि पहले जो हमारा मैकेनिकल ब्रेकिंग यूज़ लेते थे उसमें बहुत फ्रिक्शन होता था और बहुत पावर लॉस होता था, और मतलब कि क्या होता था, मेंटेनेंस की भी रिक्वायरमेंट ज़्यादा पड़ती थी। फिर इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग सिस्टम आया, इसमें मेंटेनेंस भी हमारा क्या होगा, रिड्यूस हो गया, और इंस्टेंट ब्रेकिंग लग जाती थी, यानी कि आप एक जगह पे डिस्क ब्रेकिंग जिसको कहते हैं, एक जगह पे रोक सकते हो गाड़ी को, है ना। तो अब क्या हुआ कि इसमें जो मेथड थे ना, वो एक प्लगिंग मेथड है। प्लगिंग में हम क्या करते थे, जो आर्मेचर के जो टर्मिनल्स रहते हैं ना, उनको इंटरचेंज कर देते हैं। पहले मान लो आर्मेचर का प्लस टर्मिनल सप्लाई के प्लस टर्मिनल से कनेक्टेड था, तो अब हम क्या करेंगे, उल्टा कर देंगे। प्लस प्लस जो आर्मेचर का प्लस टर्मिनल है उसको तो माइनस से कनेक्ट कर देंगे सप्लाई के, और जो आर्मेचर का नेगेटिव टर्मिनल है उसको सप्लाई के प्लस से कनेक्ट कर देंगे। तो ऐसा करने वाले मेथड को कहते हैं हम प्लगिंग मेथड।
अब एक काउंटर करंट लिखा, काउंटर का मतलब क्या होता है, उल्टा। पहले मान लो करंट इस दिशा में फ्लो हो रहा था, तो अब क्या होगा, करंट इस दिशा में फ्लो होगा, क्योंकि हमने उल्टे कनेक्शन कर दिए तो करंट भी उल्टा हो जाएगा ना, तो इस, इसलिए लिखा है यहाँ पे काउंटर करंट। जो दूसरा है रियोस्टेटिक और डायनेमिक, इसमें हम क्या कर देते हैं, सप्लाई से आर्मेचर टर्मिनल्स को हटा देते हैं, फिर उसको क्या कर देते हैं, एक रेजिस्टेंस के अक्रॉस कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है, जिससे कि जो भी पावर होती है इसमें डिसिपेट हो जाती है। तीसरा होता है रीजनरेटिव ब्रेकिंग। रीजनरेटिव ब्रेकिंग में तो क्या होता है दोस्तों, जो रोटर होता है ना सिंक्रोनस स्पीड से भी अबोव स्पीड पे क्या करता है, रोटेट करता है। तो अब वो हमारी जो सिंक्रोनस स्पीड है उससे भी ज़्यादा पे रोटेट कर रहा है तो जनरेटर बन जाएगा। तो जनरेटर बन जाएगा तो क्या हो जाएगा, वो पावर बल्कि डिलीवर करेगा, लेने के बजाय क्या होगा, देने लग जाएगा, ठीक है। तो ये तीन मेथड ये थे और डी इसका ऑप्शन करेक्ट था, ये कोई भी मेथड नहीं होता इलेक्ट्रिकल ब्रेकिंग का। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The conductor by means of which the metal body of an equipment or an application is connected to the earth is known as. ये क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि वो कौन सा कंडक्टर या उसका नाम क्या है, किस तरीके के कंडक्टर से हम जो मेटेलिक बॉडी रहती है ना किसी भी इक्विपमेंट की या अप्लायंसेस की, उसको हम क्या करते हैं, अर्थ से कनेक्ट करते हैं। तो उस उस कंडक्टर का नाम क्या है, उसको कहते हैं अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर। क्या कहते हैं, अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर। आप यहाँ पे देखिए, जो भी अप्लायंस रहता है या स्विच बोर्ड रहता है या फिर इक्विपमेंट रहता है, उसको क्या करते हैं हम, एक अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर की मदद से क्या कर देते हैं, अर्थ कर देते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे अर्थ इलेक्ट्रोड लगी हुई है, अर्थ प्लेट भी कहते हैं इसको। तो इसकी मदद से हम इसको क्या कर देते हैं, अर्थ कर देते हैं, ताकि जो भी हमारा एक्सेसिव करंट हो या कभी फॉल्ट आ जाए तो सीधा क्या हो जाए, लो रेजिस्टेंस पाथ प्रोवाइड करवाता है। तो इसके थ्रू क्या हो जाए, ज़्यादा करंट जो आएगा वो ग्राउंड में चला जाएगा। इस कॉन्सेप्ट पे हमने एक क्वेश्चन पिछले वीडियो में भी किया था, तो इसका आंसर था अर्थ कंटिन्यूटी कंडक्टर। अब अगला क्वेश्चन है, a capacitance of 0.05 microfarad is equals to. दोस्तों माइक्रो का मतलब ही क्या होता है हमारा, ten to the power minus six. अब हमको पता है माइक्रो का मतलब ये है, तो इसमें वैल्यू पुट कर दो बस zero point zero five into ten to the power minus six. तो कौन सा ऑप्शन में मैच हो रहा है, ऑप्शन बी में। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एकदम सही। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। Dash circuit is also called a resonant circuit, tank circuit और ट्यून्ड सर्किट। अब आपने रेजोनेंट सर्किट तो जनरली हमेशा सुनते ही सुनते हैं, टैंक नहीं सुना होगा या ट्यून नहीं सुना होगा, तो रेजोनेंट तो सुना ही है आपने। तो रेजोनेंस की कंडीशन कब आती थी दोस्तों, जब हमारे एक्सएल और एक्ससी दोनों क्या हो जाए, इक्वल हो जाए। एक्सएल रिएक्टिव कंपोनेंट है किसका, रिएक्टेंस है किसका, इंडक्टर का, और एक्ससी क्या हमारा रिएक्टेंस है कैपेसिटर का, ठीक है। तो ये दोनों जब बराबर हो जाते हैं हमारे, तो क्या होता है, हमारा रेजोनेंस की कंडीशन आती है।
तो तो ये जो है ये किस सर्किट में होता है ये हमसे पूछ रहा है। आर एल सर्किट में होता है या एल सी सर्किट में होता है, आर सी सर्किट में होता है या फिर आर एल सी में होता है। तो ये हम हमको देखो यहाँ पे एक इंडक्टर और कैपेसिटर, ये दो ही मेन कंपोनेंट आ रहे हैं ना हमको उसके लिए, फिर रेजोनेंस के लिए। तो हमको क्या पता चल रहा है यहाँ पे, एल यानी इंडक्टर का, सी यानी कैपेसिटर का, तो कौन सा सर्किट हुआ, एल सी सर्किट। अगर हमारे पास एक एल सी सर्किट है, पैरेलल में एल और सी है या फिर सीरीज में है, तो हमारा क्या हो जाएगा, रेजोनेंट सर्किट, टैंक सर्किट और ट्यून सर्किट कहेंगे उसको। और हमारे पास क्या आ जाएगा, रेजोनेंस इनकी कंडीशन आ जाएगी। तो किसमें आएगी, एल सी सर्किट में, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, the ratio of the sum of individual maximum demands to the maximum demand is known as. क्या दे रखा है ऊपर, हमको कह रहा है कि सम है किसका, sum of individual maximum demands. तो इंडिविजुअल दोस्तों अलग अलग जनों की जो भी डिमांड है उनको क्या कर दिया हमने, ऊपर लिख दिया और नीचे डिवाइड कर दिया टोटल मैक्सिमम डिमांड जो भी होगी किसी की उससे। क्या किया है, ऊपर इंडिविजुअल मैक्सिमम डिमांड है और नीचे मैक्सिमम डिमांड लिख दिया। तो अब जो ऐसा रेशियो होता है इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हम डाइवर्सिटी फैक्टर। क्या कहते हैं, डाइवर्सिटी, कितना डाइवर्स है, मतलब अलग अलग लोगों के मैक्सिमम डिमांड देखी हमने। भाई मेरा घर है, मेरे घर के बगल में कोई और रह रहा है, उधर कोई और रह रहा है, तो सबकी हमने क्या करी, इंडिविजुअल मैक्सिमम डिमांड पूछी सबसे कि भाई किसी की मान लो कि पाँच सौ वाट आई, किसी की चार सौ वाट आई, किसी की क्या आई, सबको हमने क्या कर दिया, जोड़ दिया कि किसी की तीन सौ आई, किसी की क्या आई, ऐसे करके हमने जोड़ दिया sum of individual maximum demand. और नीचे टोटल मैक्सिमम डिमांड लिख दी। मैक्सिमम इनमें से सब में से किसकी मैक्सिमम है, ये पाँच सौ मैक्सिमम मान लो मैंने तीन एग्जाम्पल लिया है तो पाँच सौ नीचे लिख दिया। अब दोस्तों दोस्तों एक चीज़ यहाँ पे देखने लायक ये है कि यहाँ पे सबका ऊपर जोड़ करेंगे ना तो ज़्यादा आएगा, जैसे पाँच सौ था, ये चार सौ, ये तीन सौ, तो ये कितना हो जाएगा बारह सौ ऊपर, और नीचे तो क्या है पाँच सौ ही। अब इसकी वैल्यू को आप हमेशा देखोगे, सोल्व करोगे तो ये हमेशा क्या है वन से बड़ी ही आने वाली है ये वैल्यू। तो कभी कभी क्वेश्चन और पूछ लेते हैं कि जो हमारा डाइवर्सिटी फैक्टर होता है ना, इसमें जो वैल्यू आती है हमारी ये ग्रेटर देन वन आता है डाइवर्सिटी फैक्टर या क्या आता है, ये हमसे कभी कभी पूछ लेते हैं। तो आपको ध्यान रखना है जो डाइवर्सिटी फैक्टर जो रहता है हमेशा क्या होता है, ग्रेटर देन वन होता है। क्या रहता है, यूनिटी से, से ज़्यादा बड़ा होता है, यूनिटी से ज़्यादा बड़ा ऐसे भी लिखा हो सकता है या ग्रेटर देन वन भी लिखा हो सकता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। और फॉर्मूला भी याद रखना है कि sum of individual maximum demand divided by maximum demand को ही क्या कहते हैं, डाइवर्सिटी फैक्टर कहते हैं। ठीक है, पावर फैक्टर तो आपको पता है कोस फाई होता है। डिमांड फैक्टर कि कितनी डिमांड पड़ रही है हमको घर पे, वो डिमांड फैक्टर हो जाएगा, या किसी भी एक पर्टिकुलर एरिया में कितनी डिमांड है। ठीक है, लोड फैक्टर भी होता है, ये सब वही है, ये आप एक बार देख लेना सारे फॉर्मूले जे, तो आपको पता लग जाएगा। ये ये लोड फैक्टर का फॉर्मूला ये होता है, P average divided by P max. तो ये सारे फॉर्मूले एक बार देख लेना। और ये जो है अभी आंसर इसका डाइवर्सिटी फैक्टर था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, An inductance of one milli henry is, यार मिली का मतलब क्या है यहाँ पे ten to the power minus three, जैसे माइक्रो पढ़ा था हमने पिछली बार ten to the power minus six होता है, मिली का मतलब ten to the power minus six, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ मैं one into ten to the power minus three, यानी कि वन डिवाइडेड बाय हज़ार, ऐसे लिख सकता हूँ ना, इसको नीचे ले गया तो, तो ये क्या आ जाएगा हमारा zero point zero zero one ऐसे आ जाएगा ना। तो ऑप्शन ए हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सही हो जाएगा यहाँ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The SI unit of luminous flux, यहाँ पे किसकी एसआई यूनिट पूछ रहे हैं हमसे, ल्यूमिनस फ्लक्स। तो सर जो ल्यूमिनस फ्लक्स होती है ना, इसकी एसआई यूनिट होती है हमारी क्या होती है, ल्यूमेन। क्या होती है, ल्यूमेंस। एसआई यूनिट होती है ल्यूमिनस फ्लक्स की ल्यूमेन। कैंडला किसकी होती है फिर, कैंडला आपको याद रखना है, ये होती है आपकी कैंडला ल्यूमिनस इंटेंसिटी की यूनिट होती है आपकी कैंडला, ठीक है। जो स्ट्रेडियन होती है ना दोस्तों, स्ट्रेडियन होती है आपकी सॉलिड एंगल की, सॉलिड एंगल की जो यूनिट होती है वो स्ट्रेडियन होती है। और एक होता है हमारा प्लेन एंगल, जो जनरली हम पढ़ते हैं ना वो होता है हमारा प्लेन एंगल, उसकी यूनिट जो होती है ना वो रेडियन होती है। ये तो आपने पढ़ा ही होगा रेडियन। तो रेडियन होती है ना वो प्लेन एंगल की यूनिट होती है, और स्ट्रेडियन लिखा आ जाए तो वो होती है आपकी सॉलिड एंगल की। कैंडला होती है ल्यूमिनस इंटेंसिटी की, और एक बच गया लक्स। लक्स दोस्तों आपकी यूनिट होती है इल्यूमिनेशन की, इल्यूमिनेशन की यूनिट होती है। तो आपको याद रखना है, ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं, कभी कभी पूछ लेते हैं कि किसकी यूनिट कौन सी है। तो कैंडला तो जरूर याद रखना, ये बहुत बार पूछा जाता है। कैंडला ल्यूमिनस इंटेंसिटी की होती है, और ल्यूमेन ल्यूमिनस फ्लक्स की होती है, लक्स इल्यूमिनेशन की होती है, स्ट्रेडियन सॉलिड एंगल की होती है, प्लेन एंगल की रेडियन होती है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Which of the following type of transformer is classified on the basis of service. Service के बेसिस पे इनमें से कौन सा ट्रांसफार्मर है जो क्लासिफाइड किया गया है सर्विस के बेसिस पे, ये हमसे पूछा है। तो दोस्तों ट्रांसफार्मर को क्लासिफिकेशन जो हमने किया है वो बहुत तरीकों से किया है। एक तो हमने किया ये कंस्ट्रक्शन के हिसाब से, एक सर्विस के हिसाब से किया, एक वोल्टेज के हिसाब से भी किया है। तो कंस्ट्रक्शन के हिसाब से तो दो तरीके के ट्रांसफार्मर होते हैं, एक कोर टाइप ट्रांसफार्मर होता है, एक सेल टाइप ट्रांसफार्मर होता है। ये दो होते हैं हमारे कंस्ट्रक्शन के हिसाब से। एक वोल्टेज लेवल के हिसाब से कौन सा हो जाएगा, एक स्टेप अप हो जाएगा और एक स्टेप डाउन हो जाएगा। अब बेसिस ऑफ सर्विस, सर्विस के हिसाब से दो होते हैं, कौन सा, एक होता है आपका पावर ट्रांसफार्मर और एक होता है आपका डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर। तो यहाँ पे ऑप्शन डी हमारा मिल रहा है कि डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर हमारा सही है, ये हमारा किस पे है, सर्विस के बेसिस पे। और अगर डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर की जगह पावर ट्रांसफार्मर लिखा होता तो वो भी हमारा क्या होता, करेक्ट। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं।
The correct expression of angular velocity omega is, ये तो सबको पता ही होगा कि बहुत आसान क्वेश्चन है, ओमेगा बराबर टू पाई एफ होता है, ठीक है। और इसकी यूनिट भी पता होगा, रेडियन, अभी पिछले क्वेश्चन में भी पढ़ा था आपने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, द एस पी, अब यहाँ पे हमारा क्वेश्चन है the S P S T switch in electrical wiring stands for. पूछ रहा है कि जो S P S T switch होता है उसका फुल फॉर्म क्या होता है। तो दोस्तों फुल फॉर्म होता है इसका option A, single pole single throw. अब इसका मतलब भी देख लेते हैं कि सिंगल पोल और सिंगल थ्रो का मतलब क्या है। तो देखो दोस्तों जो ये स्विच है आपका, इसको कहते हैं हम single pole single throw switch. क्या कहते हैं? Single pole single throw switch. इसको देख के आपको समझ में ही आ गया होगा कि ऑन ऑफ का स्विच है। एक इनपुट टर्मिनल होता है, एक आउटपुट टर्मिनल होता है, एक को पोल कहते हैं हम, एक को क्या कहते हैं, थ्रो कहते हैं। मतलब कि इससे इसको सिंगल पोल है ये और सिंगल ही थ्रो है, एक बार में ये बंद हो रहा है। S P S T switch, इसको इस तरीके से हम सर्किट में कनेक्ट करते हैं। अब सिंगल पोल डबल थ्रो भी हो सकता है, कैसे? ये यहाँ पे हो गया मान लो, और एक यहाँ पे हो गया, ये हमारे दो टर्मिनल्स हो गए, ये टी वन ये टी टू। यानी कि अगर इसको इसको सर्किट कंप्लीट करना है, यहाँ पे हमने ऐसे कर दिया, यहाँ बल्ब बना दिया और ऐसे कुछ हो गया मान लो सर्किट। अब मैं इसको दो तरीके से जला सकता हूँ, ये टर्मिनल वन पे एक तो इसको कनेक्ट कर दूँ ऐसे, या फिर इसको क्या कर दूँ मैं टर्मिनल टू से कनेक्ट कर दूँ, तो दो तरीके से बल्ब जल सकता है। तो इसको हम क्या कहेंगे, सिंगल पोल डबल थ्रो ऐसे भी कह सकते हैं, या फिर और मॉडिफाई कर सकते हैं इसमें सर्किट को। मैंने एक बल्ब यहाँ लगा दिया, एक बल्ब हमने यहाँ लगा दिया, ये बल्ब जैसा बना नहीं है लेकिन मान लो कि बल्ब भी है, ठीक है, दो बल्ब लगा दिए। अब मेरे को ये वाला बल्ब जलाना है, ये वाला, तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ कनेक्ट करूँगा। अगर ऊपर वाला जलाना है तो मैं यहाँ कनेक्ट कर दूँगा। तो इस तरीके से इनका यूज होता है। तो समझ में आ गया आपको कि जो एस पी एस टी होता है इसका होता है single pole single throw. Next question है, which of the following methods are used to determine the voltage regulation of alternator. कौन से मेथड हैं जो हम वोल्टेज रेगुलेशन अल्टरनेटर का डिटरमाइन करने के लिए यूज में लेते हैं। ऑप्शंस में क्या दे रखा है, एक डायरेक्ट लोडिंग मेथड होता है, एक सिंक्रोनस इंपेडेंस मेथड होता है, एक जीरो पावर फैक्टर मेथड होता है, और option D all of the above. जो ऑप्शन डी है यही सही हो जाएगा आपका। ये तीनों के तीनों हमारे क्या है, वोल्टेज रेगुलेशन को निकालने के मेथड है। Direct loading method, synchronous impedance method और जीरो पावर फैक्टर मेथड, तीनों हमारे क्या है, सही है। अब अगला क्वेश्चन है, back EMF in synchronous motor depends on. Back EMF किस पे डिपेंड करता है सिंक्रोनस मोटर में, ये हमसे पूछ रहा है। तो जो बैक ईएमएफ होता है ना, ये हमारा हमेशा डिपेंड करता है कि क्या, क्या एक्साइटेशन हम दे रहे हैं, फील्ड वाइंडिंग के द्वारा क्या एक्साइटेशन मिल रहा है उसी पे हमको डिपेंड करता है। तो ध्यान रखना ऑप्शन डी करेक्ट है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Norton's equivalent circuit consist of है। दोस्तों ये दो थेवेनिन और नॉर्टन, इस पर काफ़ी क्वेश्चन आ जाते हैं। तो जो नॉर्टन रहता है ना, इसका सर्किट आपने ऐसा देखा होगा, यहाँ पे एक करंट सोर्स होगा और यहाँ पे एक रेजिस्टर, ये करंट सोर्स I और रेजिस्टर are. तो नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट होता है ना, वो कुछ इस तरीके का होता है। और जो थेवेनिन होता है ना दोस्तों, तो थेवेनिन में क्या होता है, एक वोल्टेज सोर्स आ जाता है और एक रेजिस्टर आ जाता है। ये जो सर्किट है दोस्तों, ये थेवेनिन का इक्विवेलेंट सर्किट होता है। यहाँ पे आर टी एच लिखा रहता है या वी टी एच लिखा रहता है, या आर एन और I N कर दो, नॉर्टन है तो। तो अब देखो नॉर्टन इक्विवेलेंट सर्किट में क्या है, current source in parallel with an equivalent resistor, सही है ना। करंट सोर्स क्या है, ये करंट सोर्स रेजिस्टर के पैरेलल में है, तो ऑप्शन सी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगर आपसे पूछता कि थेवेनिन का बताओ, तो थेवेनिन में आप कह देते कि जो वोल्टेज सोर्स है वो हमारे क्या होता, सीरीज में हो जाता रेजिस्टेंस के, तो बहुत आसान है। वैसे जो नॉर्टन है ना, उसी का सोर्स कन्वर्जन है ये। अगर इसको कन्वर्ट करेंगे हम सोर्स कन्वर्जन को तो ये ऐसा बन जाएगा। ऐसे ही हम थेवेनिन को कन्वर्ट करेंगे तो थेवेनिन से हम नॉर्टन बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Which of the following material is a semiconductor material. इन दोनों में से सेमीकंडक्टर, इन ऑप्शंस में से सेमीकंडक्टर कौन सा है? तो, तो बहुत ही आसान हो गया, जो सिलिकॉन है आपका वही सेमीकंडक्टर है। ऑप्शन डी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट है। ये तो सबको रट गया होगा कि सिलिकॉन और जर्मेनियम होते हैं और सेमीकंडक्टर होते हैं, तो ऑप्शन डी सही है यहाँ पे। अब आगे क्वेश्चन 44 देखते हैं, Which of the following is defined as the maximum positive और negative value which an alternating voltage attains during one complete cycle. क्या है ना कि एक कंप्लीट साइकिल है, ये आपकी क्या है, साइकिल है। तो यहाँ पे ये जो मैक्सिमम पॉजिटिव वैल्यू और जो नेगेटिव वैल्यू है, है ना, इसको हम क्या कहते हैं, यही हमसे पूछ रहा है। तो इसको क्या कहते हैं यार, पीक वैल्यू तो कहते हैं। तो ऑप्शन बी हमारा क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। ये क्या होती है, पीक ही तो होता है, वेव फॉर्म का पीक का है, यहीं पे ही है ना, तो ये पीक वैल्यू कहलाएगी। तो ऑप्शन बी क्या है, सही है। अगला क्वेश्चन है, the torque which deflects the pointer on a calibrated scale according to the electrical quantity passing through the instrument is called. क्या है, एक इंस्ट्रूमेंट है, ठीक है, उसको हमने कनेक्ट किया मीटर से, उसमें मीटर लगाया, ये देखो ये आपका मीटर है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे फिफ्टी है, कुछ एट्टी मान लो, एट्टी बन गया, ठीक है, कुछ इस तरीके का आपका स्केल है, ठीक है। तब ये पूछ रहा है कि जो इसमें पॉइंटर लगा रहता है, मान लो ये पॉइंटर है, तो ये किसके कारण डिफ्लेक्ट होता है, कौन से टॉर्क के कारण डिफ्लेक्ट होता है, और ऐसे आगे जाएगा और रीडिंग देगा। तो दोस्तों ये जो डिफ्लेक्ट होगा ना, वो होगा आपका ऑपरेटिंग टॉर्क के कारण। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। अब देखो क्या होता है, ऑपरेटिंग टॉर्क क्या काम कर रहा है, इसको डिफ्लेक्ट करने का कारण। ये था, ये पॉइंटर था, इसको यहाँ पे जीरो था, जीरो से आगे लेके जाना है, रीडिंग वैल्यू देनी है, तो डिफ्लेक्ट होएगा। तो डिफ्लेक्टिंग का काम कौन करेगा, ऑपरेटिंग टॉर्क। रिस्टोरिंग लिखा है यानी कि वापस अपनी जगह पे लेके आना, यानी कि जो ये पॉइंटर है, अगर मान लो ये जो पॉइंटर है ना अब चला गया यहाँ पे, अब वापस हमको इसको यहाँ पे जीरो पे लाना है, तो इसके लिए हमको कौन सा टॉर्क यूज में आएगा, हमारे रीस्टोरिंग टॉर्क, ये ऑप्शन बी में जो है। और डैम्पिंग टॉर्क हमारा क्या करता है दोस्तों, जो पॉइंटर है ना ये क्या होता है, ओसिलेट करता रहता है एक जगह पे, यहाँ पे जाके यहाँ फिक्स नहीं हो जाता है, थोड़ी देर के लिए क्या होता है left right left right left right ऐसे होता रहता है, बिल्कुल पोजीशन पे आता नहीं है। तो उसको हमको एक पर्टिकुलर पोजीशन पे लाने के लिए, ताकि ये लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट ऐसे नहीं, वाइब्रेशंस नहीं हो, इसलिए हम क्या करते हैं डैम्पिंग टॉर्क का इस्तेमाल करते हैं, डैम्पिंग प्रोवाइड करते हैं, तो वो डैम्पिंग टॉर्क से आती है। और ये डिस्ट्रैक्टिंग टॉर्क नाम की कोई चीज़ नहीं है, ठीक है, डिस्ट्रैक्शन तो ध्यान भटकाना होता है, ठीक है ना। तो ये कहाँ से आ गया, कोई टॉर्क ही नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बोल रहा है कि common emitter ampli common emitter transistor है आपका, एक ट्रांजिस्टर है कॉमन इमीटर का। ट्रांजिस्टर का शकल तो याद होगा ना, कुछ इस तरीके का होता है, है ना। यहाँ बेस है, इधर कलेक्टर होता है, एक इधर इमीटर होता है। तो common emitter common emitter transistor है, उसमें क्या है, एक रेजिस्टेंस आरसी लगा हुआ है आपका, और यहाँ पे वीसीसी सोर्स लगा हुआ है आपका। तो वीसीसी की वैल्यू दे रखी है आपको 12 वोल्ट है। And the zero signal collector current is, अब भाई इधर से आईसी जो करंट फ्लो होगा उसकी वैल्यू भी दे रखी है आपको वन मिली एम्पियर दे रखी है, ठीक है। आगे बोल रहा है determine the operating point when collector load R C six kilo ohm, ये यानी कि यार ये आर सी की वैल्यू भी हमको दे रखी है सिक्स किलो ओम दे रखी है। अब हमसे पूछ रहा है कि ऑपरेटिंग पॉइंट बताओ, ऑपरेटिंग पॉइंट क्या होता है। अब यहाँ पे जो प्लस और माइनस ट्रांजिस्टर के दो टर्मिनल होते हैं ना, ये वाले कलेक्टर और इमीटर के बीच में, यहाँ पे होता है आपका collector to emitter voltage V C E. तो जो ऑपरेटिंग पॉइंट होते हैं ना वो होते हैं दोस्तों आई सी क्यू और वी सी ई क्यू, इनको कहते हैं हम ऑपरेटिंग पॉइंट। तो यही दो हमको क्या करने हैं, निकालने हैं। अब देखो इनको निकालेंगे कैसे हम। अब यहाँ पे क्या है, हमको आई सी क्यू है तो आई सी करंट तो पहले से ही दिया है, तो सीधा सीधा पता चल गया इसकी वैल्यू तो क्या होगी वन मिली एम्पियर। तो ऑप्शन में देख लो यार, जहाँ पे वन मिली एम्पियर है ना वही वाले ऑप्शन करेक्ट होंगे। अब बी और डी में तो है ही नहीं, तो ये तो सीधा क्या होंगे, गलत हो जाएंगे। अब वी सी क्यू निकालना है हमको दोस्तों, तो हमने क्या करना है, के सी एल लगा देना है ऐसे। यार बहुत सर्किट ना ऐसा हो गया है गिच पिच गिच पिच। तो ये मान लो आपका ऐसा सर्किट था, यहाँ पे रेजिस्टेंस था, यहाँ पे वी सी सी था, ठीक है। तो मेरे को क्या करना है, ऐसे वो लगा देना है के वी एल, वी सी ई है यहाँ पे, यहाँ पे आर सी है और इधर करंट आई सी फ्लो हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे प्लस वी सी सी है, ये प्लस माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब लगाओ, ऊपर से लगाओगे तो आप क्या आएगा, V C C plus I C R C plus V C E equals to zero, यही के वी एल लगेगा ना आपका। अब यहाँ से हमको वी सी ई निकालना है, तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों आपका, ठीक है, ये माइनस वी सी सी आएगा। ऊपर हम जो केवीएल लगा रहे हैं वो यहाँ पे प्लस वी सी है, यानी कि ऊपर वाला साइन क्या हो गया, माइनस वी सी। जो एंटरिंग साइन है स्टार्टिंग वाला, वो साइन मैं लेके चल रहा हूँ। तो ये वी सी हमको यहाँ निकालना है तो ये यहीं रहने दो, इसको उधर ले जाओ, तो V C C minus I C R C आपका क्या आ जाएगा, वी सी। तो वी सी सी की वैल्यू आपको पता है ट्वेल्व है और आई सी की वैल्यू वन मिली एम्पियर है, मिली यानी कि ten to power minus three, और आर सी की वैल्यू आपके पास सिक्स किलो ओम है, किलो का मतलब टेन टू पावर थ्री, तो ये वाली वैल्यू तो माइनस थ्री और टेन टू पावर थ्री तो कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पे बच गया छः, इधर है बारह, बारह में से छः गया तो क्या आता है छः, तो छः वोल्ट आ गया। तो ऑप्शन ए क्या है हमारा बिल्कुल सही हो जाएगा, सिक्स वोल्ट और वन मिली एम्पियर हमारे क्या आ जाएंगे ऑपरेटिंग पॉइंट। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। One watt is equal to, भाई वन वाट किसके बराबर होता है, तो वाट क्या होती है हमारी पावर की यूनिट होती है। पावर को और क्या कहते हैं हम, पावर एक तो क्या होता है वी इंटू आई होती है, वोल्टेज और करंट का क्या होता है मल्टीप्लिकेशन होता है। दूसरा पावर क्या होता है, रेट ऑफ डूइंग वर्क भी तो पावर ही कहलाता है, पढ़ा होगा ना वर्क अपॉन टाइम। तो वर्क अपॉन टाइम, टाइम की यूनिट सेकंड, वर्क की जूल, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। वन जूल पर सेकंड भी क्या कह सकते हैं, वन वाट के इक्वल कह सकते हैं। तो ऑप्शन ए जो है यहाँ पे वो बिल्कुल सही है। हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which of the following material is used in the filaments of electric bulbs. ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है। इलेक्ट्रिक बल्ब में क्या यूज करते हैं हम, टंगस्टन यूज करते हैं। ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। ये क्वेश्चन है, a ferromagnetic material such as iron does not have a constant relative permeability. As the magnetizing field increases relative permeability. तो ये बोल रहा है कि जो आयरन टाइप के मटेरियल होते हैं, यानी कि जो फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होते हैं ना, उनकी जो परमिएबिलिटी अभी पहले पढ़ा था म्यू से रिप्रेजेंट करते हैं, वो क्या होती है, कांस्टेंट नहीं होती है। अगर हम मैग्नेटिक फील्ड इंक्रीज कर देंगे ना तो रिलेटिव परमिएबिलिटी में क्या इफेक्ट पड़ेगा, यही हमसे पूछा है। तो रिलेटिव परमिएबिलिटी भी क्या होगी हमारी, इंक्रीज होगी। आपने पढ़ा होगा एक formula B equals to mu H, और ये म्यू को क्या लिख सकते हैं, mu naught mu R into H, और म्यू आर ही हमारी क्या होती है, रिलेटिव परमिएबिलिटी। अब देखो, अब बी को मैंने बढ़ा दिया, बी क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड। अब मैग्नेटिक फील्ड को बढ़ाएंगे तो ये प्रोपोर्शनल है, ऐसे है ना, तो ये बढ़ेगा तो ये भी बढ़ेगा, ऐसा कह सकते हैं। तो ऑप्शन बी आपका बिल्कुल सही होगा, इंक्रीज होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A resistor coloured yellow, violet, orange और गोल्ड। याद रखना है, येलो है, येलो का कोड वाई लिख देता हूँ मैं, वॉयलेट का V O G, O for orange, G for gold, V Y O G. Have a resistance of dash with a tolerance of five percent का टॉलरेंस दे रखा है, बताओ रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी। वी वाई ओ जी है हमारा, V Y O G एक बार यहाँ लिख लेते हैं ताकि इस क्वेश्चन को सोल्व कर पाए। अब इस क्वेश्चन को सोल्व कैसे करते हैं देखते हो दोस्तों, जो हमारा रजिस्टर होता है ना, इस तरीके से का होता है कुछ, ये जो आपको दिख रहा है उसमें ऐसे कलर्स बने होते हैं। जो पहला डिजिट होता है ना, पहला कलर होता है पहली डिजिट को शो करता है, दूसरा दूसरी को, तीसरा कलर मल्टीप्लायर को शो करता है और चौथा टॉलरेंस को। पहला कलर उसमें क्या क्या था, वॉयलेट था। अब देखो वॉयलेट इसमें कौन से नंबर पे आ रहा है, सात पे, तो सात लिख दो, ठीक है। गलत रख, याद रख लिया शायद, वाई वी ओ जी था। एक बार देखो पहले क्या था, येलो वॉयलेट ऑरेंज और गोल्ड, वाई वी ओ जी। अब देखो वाई वी ओ जी, पहले येलो आएगा। अब येलो देखो, येलो क्या है, चार नंबर पे है, तो यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, चार लिख दिया। अब आगे क्या है, वॉयलेट, वॉयलेट कितने पे है, सात, तो सात लिख दिया। अब थर्ड जो डिजिट था यानी कि ऑरेंज वाला, ये क्या डिपेंड करेगा, मल्टीप्लायर को, मल्टीप्लाई का साइन लगाया, थर्ड डिजिट ऑरेंज, तो ऑरेंज पे देखो, ऑरेंज पे क्या मल्टीप्लायर, मल्टीप्लायर यहाँ लिखा हुआ देखो ऊपर, यहाँ पे डिजिट है, यहाँ पे मल्टीप्लायर है, तो मल्टीप्लायर क्या आएगा, into ten to the power three. अब टॉलरेंस में कैसे लिखते हैं हम, प्लस माइनस करके लिखते हैं। टॉलरेंस में हमारा फोर्थ नंबर रिप्रेजेंट करता है, फोर्थ क्या है, गोल्ड, तो गोल्ड पे जो टॉलरेंस है हमारी क्या है, पाँच परसेंट है, तो प्लस माइनस फाइव परसेंट ऐसे करके हम लिख देंगे। अब ten to the power minus three, ten to the power three यानी किलो लिख सकते हैं इसको, तो रेजिस्टेंस क्या आ जाएगा हमारा forty seven kilo ohm plus minus five percent. इस तरीके से हमको निकाल लेंगे। आप याद रखो जो पहले दूसरे कलर होते हैं वो तो रिप्रेजेंट करते हैं डिजिट को, ठीक है, तीसरा होता है मल्टीप्लायर को रिप्रेजेंट करता है, चौथा जो होता है वो हमारा टॉलरेंस वैल्यू को रिप्रेजेंट करता है। बस वैल्यू रखते जाओ, जैसे पहले कलर की फोर थी तो फोर लिख दिया, सेकंड की सेवन थी सेवन लिख दिया, तीसरा मल्टीप्लायर का था तो मल्टीप्लायर का साइन लिखा और मल्टीप्लायर कितना था वो लिखा और प्लस माइनस करके टॉलरेंस लिख दी। इस तरीके से आंसर आ जाएगा। अब आप ये टेबल भी याद रखनी है आपको। अब टेबल कैसे याद रखोगे, देखो यहाँ पे बी आ रहा है, इसमें आप याद रखो ना है कैसे, बी बी रॉय, ये किसी का नाम है, बी बी रॉय, ठीक है। तो यहाँ पे देखो बी स्टार्टिंग में आ रहा है, ये भी स्टार्टिंग में बी आ रहा है, तो मैंने बी बी ले लिया। इसका आर ओ वाई से क्या बन गया मेरा, रॉय बन गया, तो बी बी रॉय, ठीक है। आगे याद रखना आपको, वाई तक हो गया, फिर लिखना ऑफ, यहाँ पे ऑफ ऐसे ही है, इसका कोई मतलब नहीं है। Of Great Britain, Great Britain, ये जी से ग्रेट आ गया, इससे ब्रिटेन आ गया, तो B B Roy of Great Britain, very good. आगे वी और जी का मतलब आ जाएगा वेरी गुड, ठीक है। तो कैसे याद रखोगे, B B Roy of Great Britain very good.
बी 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 रो ये आ गया एक साथ, होप ग्रेट ब्रिटेन एक साथ आ गया, वेरी गुड यहाँ पे आ गया, ठीक है। यही आपको याद रखना है। लास्ट में तो क्या लिख लेना है, वाइट गोल्ड सिल्वर, याद रख लो, वाइट गोल्ड सिल्वर, पहले सफ़ेद आता है, फिर सोना आता है, फिर चांदी आती है, इतना याद रख लेना, ठीक है। और डिजिट में लिखते जाना जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है। लास्ट के जो तीन है, तीन होते हैं ना, गोल्ड सिल्वर, गोल्ड सिल्वर, इनको छोड़ देना दो को लास्ट को, इसमें कुछ नहीं लिखना। मल्टीप्लाई में क्या लिखना, टेन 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 लिखना और जीरो से स्टार्ट करना, टेन की पावर जीरो, टेन की पावर वन, टेन की पावर टू, ऐसे करके ये वाइट तक लेके जाना, टेन की पावर नाइन तक आ जाएगा। फिर उसके बाद माइनस में लिख देना, ten to power minus one, ten to power minus two, ऐसे करके, ठीक है ना। और ये टॉलरेंस आपको इनकी याद करने की जरूरत नहीं है, ये पूछे नहीं जाते हैं ज़्यादातर, टॉलरेंस इनका याद कर लो बस, जो आपका गोल्ड सिल्वर जो होता है फाइव और टेन, इतना याद कर लो, बाकी की ज़रूरत नहीं है। आप देख लो, अगर याद हो सकता है तो इसको करके चल जाओ, वैसे एक क्वेश्चन आएगा मुश्किल से आएगा तो, नहीं तो ज़्यादा पूछा नहीं जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Dash is the EMF induced in one circuit due to change of flux linking it, the flux being produced by the current in another circuit. तो ये कौन सा ईएमएफ होता है भाई? एक कोयल है, ये दूसरी कोयल है, ठीक है। एक कोयल में करंट फ्लो हुआ आई, इस करंट फ्लो होने के कारण क्या हुआ, फ्लक्स प्रोड्यूस हुआ ऐसे करके फाइव, और फाइव फ्लक्स क्या हो गया दूसरे से हमारा क्या हुआ, लिंक हुआ इस कोयल से, सेकेंडरी वाली कोयल से, और एक इसमें क्या हो गया हमारा एक ईएमएफ इंड्यूस हो गया ई। तो हमसे पूछ रहा है कि ऐसे जो ईएमएफ इंड्यूस हुआ है ना उसको क्या कहते हैं, तो इसको कहते हैं म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ, यानी कि एक में करंट फ्लो होने के कारण दूसरी वाइंडिंग में हमारे एक ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, तो इसको क्या कहेंगे, म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ। अब आप कमेंट करके ये बताना, ये जो मैंने डायग्राम बनाया ऐसा और म्यूचुअली इंड्यूस्ड ईएमएफ ये सब कहाँ पे काम में आता है, कौन से किस में, ट्रांसफार्मर में, मोटर में, जनरेटर में, आप कमेंट कर देना, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। One ring network of distribution is fed by more than one feeder in the dash electrical power distribution system. मतलब कि रिंग नेटवर्क में जो डिस्ट्रीब्यूटर्स होते हैं ना उनको एक से ज़्यादा फीडर से के द्वारा फीड किया जाता है, ऐसा कौन से सिस्टम में करते हैं, तो ये करते हैं रिंग मेन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में। ये देखो रिंग मेन डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, रिंग का मतलब क्या होता है, गोला। तो देखो ये एक गोला सही बन रहा है ना, तो इसमें क्या कर दिया हमने, ये कंज्यूमर है, यहाँ से हमको कंज्यूमर को लाइन चली गई, ये भी कंज्यूमर को लाइन चली गई, ये भी कंज्यूमर को लाइन चली गई, ये क्या है, ट्रांसफार्मर है, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर, ठीक है। यहाँ पे लोड का मतलब ही ये कंज्यूमर है हम, ठीक है। देखो feeder sub station one, sub station two, दो एक से ज़्यादा से कनेक्टेड है, तो ऐसे डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को क्या कहते हैं, ring main distribution system. Next question है the unit of angular frequency. Angular frequency यानी ओमेगा, ओमेगा की यूनिट अभी अभी पढ़ी थी हमने पहले की क्या होती है, रेडियन होती है, ठीक है, रेडियन। तो ऑप्शन ए आपका क्या हो जाएगा इसमें करेक्ट हो जाएगा, रेडियंस पर सेकंड, ठीक है। और जो हर्ट्स होती है ये हमारी क्या होती है, एफ की होती है सिंपल, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
In India the standard voltage at which the supply authority deliver power to the consumers are generally dash for three phase four wire के लिए पूछ रहे हैं। दोस्तों फ्रीक्वेंसी तो आपको पता ही है कि इंडिया में फिफ्टी हर्ट्ज आती है। अब जिस भी ऑप्शन में फिफ्टी हर्ट्ज के अलावा दूसरे ऑप्शन है वो काट दो, तो सी और डी आपका कट जाएगा, ये दो बचे। अब थ्री फेज की बात कर रहे हैं तो चार सौ पंद्रह वोल्ट आएगा। अब हमारे घरों में सिंगल फेज आता है, वहाँ पे टू ट्वेंटी वोल्ट आता है, तो हम यहाँ थ्री फेज पूछा है तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। अगर आपसे घरों के लिए पूछ सकते हैं कि सिंगल फेज में क्या आएगा तो आप बता देना टू ट्वेंटी वोल्ट फिफ्टी हर्ट्ज होगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, dash is the ratio of small change in plate current to a small change in grade voltage. क्या बोल रहा है, प्लेट करंट का रेशियो वोल्टेज से है, ठीक है। व्हेन अब चेंज इन बोला तो डेल लगा दो, del I by del V, del हमारे चेंज को रिप्रेजेंट करता है। तो अब इस रेशियो को क्या कहते हैं, यही हमसे पूछा है। दोस्तों देखो we upon आई होता है तो इसको हम क्या कहते हैं, रेजिस्टेंस। अब ये कुछ आपको रेजिस्टेंस का उल्टा जैसा नहीं दिख रहा है क्या, आई ऊपर आ गया वी नीचे आ गया, तो रेजिस्टेंस का उल्टा क्या होता है, कंडक्टेंस। अब देखो कंडक्टेंस जैसा चीज़ कौन से ऑप्शन में दिख रहा है, बी में, तो ट्रांस कंडक्टेंस कहते हैं इस रेशियो को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Gauss law is applicable to determine the field due to. Gauss law जो होता है दोस्तों, पॉइंट चार्ज के कारण जो फील्ड प्रोड्यूस होती है ना, उसको डिटरमाइन करने के लिए काम में लिया जाता है। किसके कारण, पॉइंट चार्ज के कारण। तो ऑप्शन सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, which of the following instrument is not used an ammeter. Ammeter के तौर पे, एमीटर क्या करता है, करंट को नापता है, करंट को मेजर करता है। तो इनमें से कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम करंट को मेजर नहीं कर सकते, एज एमीटर यूज नहीं कर सकते उसको। तो ऑप्शन बी जो है ना, इलेक्ट्रोस्टैटिक, ये एज एमीटर हम यूज नहीं ले सकते। इलेक्ट्रोस्टैटिक वोल्ट मीटर होता है, ध्यान रखना, electrostatic volt meter. Hot wire, thermocouple, electromagnetic induction के द्वारा हम करंट को मेजर कर सकते हैं, एज एमीटर इनको यूज ले सकते हैं। ऑप्शन ऑप्शन अगला है, in a single phase induction motor speed sensitive centrifugal switch is connected in. भाई सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में दो वाइंडिंग होती है, एक स्टार्टर, एक स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है, एक मेन वाइंडिंग होती है, ठीक है। तो हमसे पूछा है कि जो सेंट्रीफ्यूगल स्विच होता है ना, वो मेन वाइंडिंग के सीरीज में या पैरेलल में कनेक्ट होता है, या फिर जो हमारी स्टार्टिंग वाइंडिंग होती है उसके सीरीज या पैरेलल में कनेक्ट होता है। तो आपको एक इसका डायग्राम बताता हूँ मैं। इमेज में देखो कि जो ये वाली आपकी मेन वाइंडिंग है, ये आपकी स्टार्टिंग वाइंडिंग है, तो ये आपका सेंट्रीफ्यूगल स्विच है, किसके सीरीज में कनेक्टेड है, स्टार्टिंग वाइंडिंग के। तो ध्यान रखो सेंट्रीफ्यूगल स्विच का कनेक्ट होता है स्टार्टिंग वाइंडिंग के सीरीज में। आप देखो ऑप्शन डी में सीरीज विथ स्टार्टिंग, तो ये आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the dash value of sinusoidal voltage is equivalent to the value of DC voltage that causes an equal amount of heat due to due to the current due to the circuit current flowing through a resistance. अच्छा, ये पूछ रहा है कि ये जो डेफिनेशन दी हुई है ना किसकी है, ये होती है आपकी आर एम एस वैल्यू की डेफिनेशन, रूट मीन स्क्वायर की डेफिनेशन होती है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे बिल्कुल सही है।
अगला क्वेश्चन है, in the delta connection line current is dash times of phase current. दोस्तों जो डेल्टा होता है ना उसमें लाइन करंट होता है हमारा root three times of phase current, तो रूट थ्री की वैल्यू होती है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। और अगर स्टार पूछ लेता ना तो स्टार में वोल्टेज होता है V L equal to root three times of V phase होता है। डेल्टा में करंट होता है ऐसा, और स्टार की बात करेंगे तो उसमें वोल्टेज होता है। और डेल्टा में दूसरा देखेंगे तो वोल्टेज वी एल और वी फ़ेज़ क्या होते हैं, बराबर होते हैं, ठीक है। ऐसे स्टार में करंट I L और आई फ़ेज़ क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ये स्टार के लिए है, ये डेल्टा के लिए है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। आज के लिए क्वेश्चन इतने ही हैं, बाकी के इस पेपर के ना चालीस क्वेश्चन और बच गए हैं, तो वो अभी कराएंगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो हो जाएगा ये, तो उसको नेक्स्ट वीडियो में हम कंप्लीट कर देंगे, पूरा पेपर ये कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और अगर कोई डाउट हो तो कमेंट में शेयर ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। Thank you.